प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 महीनों बाद तीन कृषि कानूनों को वापस लेने का ऐलान कर दिया है। उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि सरकार इन कानूनों को अच्छी नीयत से लेकर आई थी, मगर कुछ किसानों को इसे समझा नहीं पाए। इसके साथ ही मोदी ने अब किसानों से अपने-अपने घर लौटने की अपील भी की है। उन्होंने आगे ये भी बताया कि सरकार इसी महीने के अंत में शुरू होने वाले संसद सत्र में इन तीनों कृषि कानूनों को एक संवैधानिक प्रक्रिया के जरिए रिपील करेगी, यानी वापस लेगी। इस पर राकेश टिकैत ने बयान दिया कि किसान जब तक ये तीनों कानून वापस नहीं ले लिए जाते तब तक अपना आंदोलन जारी रखेंगे और वे उस दिन का इंतजार करेंगे जब इन तीनों कानूनों को संसद में रद्द किया जाएगा। मगर किस प्रक्रिया के जरिए इन तीनों कृषि कानूनों को सरकार वापस लेगी और किसी भी कानून को वापस लेने की प्रक्रिया क्या है, आज बात करेंगे इसी के बारे में। नमस्कार, मेरा नाम है प्रियांशु सिंह और आप देख रहे हैं Khabar Bebak. दरअसल किसी भी कानून को वापस लेने की प्रक्रिया ठीक उसी प्रकार है जिस प्रकार किसी भी कानून को बनाया जाता है। हम स्टेप बाय स्टेप इस प्रोसेस को समझेंगे। सबसे पहले सरकार संसद के दोनों सदनों में इन तीनों कृषि कानूनों के संबंध में एक बिल पेश करेगी, यानी कि उसे वापस लेने की संबंध में एक बिल लाएगी। इसके बाद संसद के दोनों सदनों में यानी लोकसभा और राज्यसभा में इसे बहुमत से पास कराया जाएगा। इस कानून को पास कराने के बाद ये बिल राष्ट्रपति के पास जाएगा और राष्ट्रपति की मुहर लगते ही सरकार एक नोटिफिकेशन जारी करेगी और इस नोटिफिकेशन को जारी करते ही ये तीनों कृषि कानून रद्द हो जाएंगे। आपको बता दें कि इन कृषि कानूनों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में भी कार्रवाई जारी है, लिहाजा इसे सुप्रीम कोर्ट के जरिए भी रद्द किया जा सकता है। सरकार सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामा दायर करेगी, ये कहते हुए कि वो इन तीनों कानूनों को रद्द करने के संबंध में सहमत है और इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के जरिए ये तीनों कानून रद्द हो जाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दें, कुछ सवाल हो तो कमेंट में पूछें और Khabar Bebak को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। बने रहिए Khabar Bebak के साथ।